हे गाइस, देखो लगभग Asian paint के लिए एक अच्छी खबर है, क्योंकि Asian paint में मैं आपको बता देता हूँ, सीक्रेट है ये, प्रमोटर्स ने इंटरनली खरीदारी की है, खुद की कंपनी का शेयर खरीदा है लगभग 1.32% के आसपास। और ये डील कब हुआ है? यस्टरडे ओपन Market में हुआ है। कुछ दिन बाद ये जो है खुले, मतलब ये जब कुछ दिन बाद हो जाएगा तो लगभग सबको पता चलना स्टार्ट होगा। और Asian paint अगर हम देखेंगे तो ऊपर से भी काफ़ी ज़्यादा करेक्ट हो चुका है, पिछले छः महीने से कोई प्रॉफिट नहीं, पिछले एक साल से देखेंगे तो काफ़ी अच्छा है, लेकिन ऊपर के लेवल से स्टॉक थोड़ा बहुत टूट चुका है, जो कि लगभग 20% तक गिर चुका था। तो ये हमारे लिए एक अच्छा मौका है, जब प्रमोटर्स खुद ही खरीद रहे हैं अपनी कंपनी में गिरते बाजार में, तो फिर हमें दूर रहना चाहिए। आपको लगता है जिस कंपनी के पास 12,400 करोड़ का रिजर्व है, रिजर्व इसके सामने अगर आप बोरोइंग देखोगे तो केवल 1200 करोड़ का ही बोरोइंग है। मतलब कंपनी के पास पकड़ बहुत अच्छी है, रिजर्व 12,000 से भी ज़्यादा है और एवरी ईयर कंपनी जो है रिजर्व बढ़ा रही है। पिछले दो साल पहले कंपनी के पास रिजर्व केवल 10,000 करोड़ का था, सोच लो, और अभी लगभग 12,000 से भी ज़्यादा है। Asian paint को कॉम्पिटिट करना बहुत ही मुश्किल है। जिस प्रमोटर्स ने खरीदा है उनका नाम है नेहाल वकील, नेहाल वकील उन्होंने ही खरीदा है यहाँ पर। अब जहाँ तक की बात कर लेते हैं कंपनी में, तो कितने लोगों ने यहाँ पर खरीदने की राय दी है, तो यहाँ पर देखो ये है Asian paint का पूरा डेटा। यहाँ पर टोटल जो है thirty four, thirty four analyst ने रिकमेंड किया है कि इसको खरीदना चाहिए, नहीं खरीदना चाहिए करके। तो यहाँ पर आपको पता चल जाएगा जो कि लगभग 11% यहाँ 11 जितने भी एनालिस्ट हैं उनका मानना है कि स्ट्रॉन्ग बाइंग कर सकते हैं। 5 एनालिस्ट का मानना है कि आप खरीद के चल सकते हो। 7 एनालिस्ट का मानना है कि लगभग आप होल्ड करके चल सकते हैं। और यहाँ पर 4 एनालिस्ट का मानना है कि आप सेल कीजिए और 7 एनालिस्ट का मानना है कि आप दबा के बेचिए स्टॉक को। तो ये है। और चारों तरफ से अगर इसका जो कंबाइंड आउटलुक निकालते हैं तो उसका निकलता है होल्ड, आप ये स्टॉक्स को होल्ड करके चल सकते हो। और जब इंटरनली ये खबर आती है कि प्रमोटर्स खुद की कंपनी में हिस्सेदारी खरीद रहे हैं, बढ़ा रहे हैं धीरे धीरे, क्योंकि स्टॉक अभी थोड़ा बहुत सस्ता मिल रहा, कल के डेट पे सस्ता मिलना शायद मुश्किल है करके, तो प्रमोटर्स धीरे धीरे माल उठा लेंगे। बाकी जहाँ तक कि फंडामेंटली की बात रहती है, फंडामेंटल की, तो ये तो आपको डेली कहीं ना कहीं आप लोगों ने देखा होगा और इसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन भी पता होगा। Two lakh ninety two thousand crore तक का Market कैप है, थ्री लाख का हो जाएगा बहुत जल्द। यहाँ पर करंट Market प्राइस आपको three thousand fifty one rupees में देखने को मिला है। ये फंडामेंटली है, जो कुछ आप चाहो तो देख सकते हैं। स्टॉक का पीई आपको बताया जा रहा है जो कि लगभग 96 के आसपास है और बुक वैल्यू 130 रुपीज़ हो गया। डिविडेंड देखो कंपनी देती है 0.59, मतलब जो भी डिविडेंड है मैं आपको बोलूँगा हाफ परसेंट के आसपास ठीक ही ठाक है, जितनी अच्छी कंपनी इतना ही डिविडेंड देती है। Return on capital employed, return on equity, आज के डेट में भी कंपनी काफ़ी ज़्यादा attractive return on capital employed और रिटर्न ऑन इक्विटी देती है, जो कि लगभग मोर देन 30% है और मोर देन 27% है। बड़े बड़े कंपनी में इससे भी कम आपको देखने को मिल जाएगा। और प्रॉफिट ग्रोथ की बात करते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं प्रॉफिट ग्रोथ है तो 10% के आसपास है, सेल्स ग्रोथ है तो 41% के आसपास है। और यहाँ पर देख सकते हो परसेंटेज प्लेज आपको बताया जा रहा है जो कि लगभग 7% के आसपास प्लेज है। प्रमोटर के पास जो हिस्सेदारी है वो लगभग 52.6% के आसपास है। तो थोड़ी बहुत सा, थोड़ी बहुत शेयर प्लेज भी है, लेकिन फिर भी चलेगा। लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉक काफ़ी अच्छा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप लोग लंबे समय में होल्ड कर सकते हो। और प्रमोटर्स ने अगर आज के डेट में भी हिस्सेदारी बढ़ाया, आने वाले दिनों में फिर से अगर प्रमोटर्स ने हिस्सेदारी खरीदा और ज़्यादा, तो मुझे लगता है कि स्टॉक फिर फायर हो जाएगा आने वाले दिनों में।